नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने आज का दिन बैठकों के लिए चुना है। सबसे पहले उन्होंने कैबिनेट की बैठक की सुबह में और कई एजेंडों पर मुहर लगे और उसके बाद शाम में अधिकारियों की बैठक कर ली, अधिकारियों की क्लास लगाई है। जिस तरीके से Bihar में लॉ एंड ऑर्डर का जो सिचुएशन है काफ़ी ख़राब होता जा रहा है और जब से चुनाव खत्म हुए हैं लोकसभा के तब से जो अपराध का ग्राफ बढ़ा है और उसके बाद फिर जीतन सहनी, मुकेश सहनी के पिता की हत्या हो जाती है, बेरहम हत्या हो जाती है, जिससे सियासी उथा उथल पुथल मच जाता है। विपक्ष इतना हमला करती है, इतना हमलावर हो जाती है और विपक्ष जो आरजेडी है अभी, उन्होंने कहा भी है कि 20 तारीख को वो आंदोलन करेंगे पूरे Bihar में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को लेकर। तो लॉ एंड ऑर्डर को लेकर nitish kumar ने बैठक बुलाई है, अधिकारियों की क्लास लगाई है उन्होंने। बैठक में तमाम जो टॉप के अधिकारी हैं वो मौजूद थे, फिर चाहे डीजीपी हों, एडीजी हों, भट्टी साहब की क्लास लगी है और उनसे कड़े सवाल पूछे गए हैं। नीतीश काफ़ी तल्ख दिखे मीटिंग में, काफ़ी तल्ख मिजाज से उन्होंने मीटिंग ली है और सभी अधिकारियों की जमकर क्लास लगाई है और टास्क दे दिया है। क्लास लगाने के बाद टास्क दिया जाता है और नीतीश ने टास्क दे दिया है। तो देखिए, नीतीश के पास जो है, अब ये रिकॉर्ड है उनका, जब से वो मुख्यमंत्री हैं तब से गृह विभाग उन्हीं के पास है और सामान्य प्रशासन विभाग। गृह विभाग के अंतर्गत आप जानते हैं आईपीएस अधिकारी जो हैं वो आते हैं और जो सामान्य प्रशासन विभाग है उसमें आईएएस अधिकारी आते हैं। और नीतीश, जिनके लिए कहा जाता है कि अधिकारियों पर इनकी पकड़ काफ़ी ज़्यादा है और लोग कहते भी हैं कि अफसरशाही नीतीश के शासन में खूब रहता है। तो नीतीश ने अपने टॉप अधिकारियों को की क्लास लगा दी है आज और टास्क दे दिया है उन्हें। देखिए, आने वाले विधानसभा चुनाव भी हैं और जिस तरीके से विपक्ष हमलावर थी अपराध को लेकर, Bihar में बढ़ते अपराध को लेकर सरकार की खूब किरकिरी हो रही थी और उसके बाद ही nitish kumar एक्शन में आ गए हैं। cmhouse में उन्होंने हाई लेवल क्राइम मीटिंग बुलाई। डीजीपी, मुख्य सचिव सहित पुलिस मुख्यालय के कई बड़े अधिकारी मुख्यमंत्री आवास में आयोजित क्राइम मीटिंग में शामिल रहे। इस दौरान एसएसपी, एसपी, आईजी, डीआईजी, कमिश्नर सहित बड़े अधिकारी वीडियो कॉन्फ्रेंस से जुड़े। हाई लेवल क्राइम मीटिंग में तमाम आला अधिकारी शामिल हुए। बढ़ते अपराध पर अंकुश लगाने के लिए मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के साथ बैठक कर विधि व्यवस्था की समीक्षा की है और आवश्यक निर्देश जारी कर दिए हैं। Bihar में अपराधियों का मनोबल काफी बढ़ गया है। कोई ऐसा दिन नहीं होगा जिस दिन आपराधिक वारदातें नहीं होती होंगी। अपराधियों ने तांडव मचा रखा है, जिसे लेकर विपक्ष नीतीश सरकार पर हमलावर है। Bihar के पूर्व मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी की घर में घुसकर हत्या किए जाने के घटना के बाद दरभंगा से ये खबर सामने आई थी। उसके बाद विपक्ष नीतीश सरकार पर हमलावर हो गया। तेजस्वी यादव लगातार ट्वीट कर नीतीश सरकार पर निशाना साध रहे थे। वहीं Bihar में बढ़ते अपराध के खिलाफ इंडिया गठबंधन ने भी 20 जुलाई को प्रतिरोध मार्च निकाले जाने की घोषणा कर दी है। चारों ओर बढ़े अपराध को लेकर nitish kumar की खूब किरकिरी हो रही है। वहीं लोग पुलिस की कार्यशैली पर भी सवाल उठा रहे थे। Bihar की पुलिस को अपराध रोक पाने में विफल साबित होता देख मुख्यमंत्री nitish kumar ने आनन फानन में विधि व्यवस्था की समीक्षा के लिए पुलिस अधिकारियों की बैठक बुला ली और उनकी बातों को सुनने के बाद मुख्यमंत्री nitish kumar ने अधिकारियों को बेहद ही आवश्यक निर्देश दे दिए हैं। उन्होंने कहा कि किसी भी हालत में आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगाइए, ये लगाना पड़ेगा आपको, क्योंकि गृह विभाग नीतीश के पास रहता है और उनके सहयोगी जो भी रहे हों, चाहे आरजेडी हो चाहे बीजेपी हो, इस वक्त वो चाहती रही है कि गृह विभाग उनके पास आए, लेकिन नीतीश वो विभाग नहीं छोड़ते, कभी नहीं छोड़ा उन्होंने। और इसीलिए जब लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल उठने लगे तो नीतीश ने आनन फानन में सब अधिकारियों को बुला लिया मुख्यमंत्री आवास में और बैठक की है, क्लास लगाई है सबकी और स्पेशल टास्क दे दिए हैं सबको। तो देखिए अब आने वाले दिनों में क्या होता है, क्या कुछ बदलाव देखने को मिलता है, प्रशासन और जो पुलिस है उसके द्वारा कुछ अलग तरीके अपनाए जाते हैं, क्या कुछ होगा बदलाव ये तो हम भी देखेंगे, आप भी देखेंगे। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।